एक वह दोड था जब कोरोना वैक्सिनेशन को लेकर लोगों को जागरूप करने के लिए सरकार के द्वारा तरहत्रह का अभियान चलाया जा रहा था, ताकि ग्रामें छेतरों के लोग sap क 15 को पुरोना टिका लेने के प्रती जागरूप हो. इतना ही नहीं सरकार के तरफ से एक और शबुफा छेडा गया था कि कोरोना वैक्सिनेशन में तेजी लाने को लेकर 6 माह में 6 करोड लोगों का टीका करण किया जाएगा हालांकि शुरुवाती दौर में वैक्सिनेशन में काफी तेजी देखी गई लेकिन कोरोना वैक्सिनेशन लेने को लेकर जब ग्रामीनों में जागरूगता देखी गई तो हर प्रखंड के स्वास्ट्य केंद्रों में वैक्सिन लेने के लिए ग्रामीनों का हुजूम उमड़ पड़ा अब आलम यह है कि कोरोना वैक्सीनेशन लेने को लेकर क्रामीनों को घंटों इंतजार करना पड़ता है या फिर घंटों इंतजार के बाद बिना वैक्सीनेशन के ही घर को लौट जाना पड़ता है ताजा मामला रेफरल अस्पताल चंडी का है जहां मंगलवार को वैक्सीन उपलब्ध नहीं होने से आक्रोशित ग्रामीनों ने पटना चंडी सडक मार्क को जाम कर दिया सड़क जाम कर रहे आक्रोशित ग्रामीनों ने बताया कि पिछले पांच दिनों से रेफरल अस्पताल में वैक्सीन उपलब्ध नहीं रहने के कारण उन्हें बिना टीका करन के लोटना पड़ता है अभी धान रोपने का भी वक्त है लेकिन सब कुछ छोड़कर ग्रामीन वैक्सीनेशन के लिए स्वास्थ्य केंद्रों पर आ रही है हालां कि जाम की सूचना मिलते ही चंडी थाना पुलिस मौके पर पहुँची और किसी तरह से समझा बुझा कर जाम को हटाया वहीं इस समबंध में नालंदा सिविल सर्जन ने फोन पर बताया कि वैक्सीन उपलब्ध नहीं होने के कारण इस तरह की समस्या उत्पन हो रही है इसकी सूचना वरिय पदाधिकारियों को दी गई है हम लोग सरकार के गाइड लाइन के हिसाब से काम कर रही है सबसे पहले सेकेंड डोज लेने वाले लोगों को प्रात्मिक्ता दी जा रही है जैसे ही टी का उपलब्ध होगा तो सभी प्रखंडों में सुचारू रूप से वैक्सीनेशन का काम शुरू हो जाएगा प्रखंड प्रखंड यहां में रोट जाम कर दिये हैं कि अर्दिन से स्वेहां हईय मंगल को टायम करें मंगल करके दिल वायी आप पते नहीं कितना जनता भी आया हुआ है क्या परसानी हो रहा है परसाना के बाला लगा के लोग आता है जाता है और बाला लगा जाता है कब से सुई नहीं है करें पांचे रोची क्यान यहा जाता है जब।